सीखेंगे। चलिए यहाँ पे हल करते हैं और देखते हैं किस प्रकार से निकाला जाता है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने क्वेश्चन लिया गया है कि तीन हज़ार रुपया पर पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से तीन माह का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। यानी कि आपको साधारण ब्याज ज्ञात करना है और कितने माह के लिए। देखिए फ्रेंड्स लिखा है यहाँ पे तीन माह। देखिए फ्रेंड्स, जब भी साधारण ब्याज निकलना होगा तो यहाँ पे लिखिए ब्याज, क्या लिखेंगे, ब्याज लिखेंगे। अब देखिए इसको निकालना है, यहाँ पे ब्याज निकालेंगे बिना फार्मूले के निकालेंगे फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे तीन हज़ार है, यहाँ पे तीन हज़ार लिखिए, जैसे बता रहा हूँ उसी तरह फ्रेंड्स आप कीजिएगा। देखिए कि बहुत सिंपल तरीका से निकाल लेंगे। और देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह का गुणा कर लीजिए, ठीक। और प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो यहाँ पे कितना कर लेंगे, सौ कर लेंगे। और कितना महीना है, तीन महीना, तो तीन माह लिखिए। और देखिए फ्रेंड्स, इसको जब निकालते हैं तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि वर्षों में निकालते हैं, तो जब वर्ष में निकालते हैं तो कितना से भाग देंगे, बारह से। अब बारह से भाग क्यों दे रहे हैं फ्रेंड्स, तो आपको पता होगा कि एक वर्ष में कितना माह होता है, बारह माह, इसलिए इसको वर्ष में बदलने के लिए बारह से भाग देंगे। अब इसी को हल कर लीजिए। देखिए हल करते एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा। देखिए तीन एक तीन, तीन चौक को बारह होगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए अभी ये कट रहा है, देखिए दो दूना के चार होगा, दो का तीस में देंगे तो पंद्रह बार में कटेगा। अब देखिए पंद्रह का पंद्रह में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस होगा, और बटा के दो। अब इसका दो का भाग दीजिए, दे देखिए दो एक एम दो, दो एक एम दो, दो दूना के चार, दो पाँच दस, एक सौ बारह पॉइंट पाँच रुपया क्या हो जाएगा आपका ब्याज होगा। तो आपका ब्याज कितना होगा फ्रेंड्स, एक सौ बारह दशमलव पाँच रुपया आपका क्या होगा ब्याज। तब बिना फार्मूले के फ्रेंड्स आप साधारण ब्याज निकाल सकते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक एग्जाम्पल आपके सामने लिखे हैं कि पंद्रह हज़ार रुपया पर सात प्रतिशत वार्षिक दर से चौदह माह का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, चौदह माह का साधारण ब्याज ज्ञात करना है। तो चलिए इसको किस तरह करेंगे, जैसे अभी बताए फ्रेंड्स उसी तरह यहाँ पे लिखेंगे ब्याज। अब यहाँ पे लिखा है पंद्रह हज़ार, तो यहाँ पे लिखेंगे पंद्रह हज़ार। कितना दर है फ्रेंड्स, सात प्रतिशत, सात लिखेंगे, प्रतिशत के चिन्ह हटाने के लिए यहाँ पे सौ कर लेंगे गुणा। कितने माह के लिए फ्रेंड्स, चौदह माह के लिए, तो यहाँ पे लिखेंगे चौदह। और फ्रेंड्स देखिए इसको निकालते समय बस एक चीज़ ध्यान दिया दीजिएगा आप कि जब यहाँ पे माह लिखा होगा तो इसे वर्ष में आप चेंज करेंगे। वर्ष में चेंज करने के लिए आप बारह से भाग दे दीजिए, ठीक है। अब इसी को हल कीजिए, आप गुणा कीजिए। देखिए एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा। अब देखिए दो साते चौदह होगा और दो छक्का बारह होगा। फिर देखिए अभी तीन से कटा, देखिए तीन दूना के छः होगा, तीन पाँच पंद्रह होगा, यानी पचास बचेगा यहाँ पे। देखिए दो एक एम दो और पचास में देंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी कि इसको एक बार लिख लीजिए। देखिए पच्चीस यहाँ बच रहा है, सात बच रहा है, सात। अब इसको गुणा कर लीजिए। देखिए पच्चीस गुणे सात सते उनचास होगा। अब पच्चीस का उनचास में गुणा कर लीजिए फ्रेंड्स, कितना होगा, देखिए पच्चीस नवा पच्चीस नंबर कितना होगा, दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस को पाँच हासिल लगा बाईस, पच्चीस चौक को सौ, सौ में बाईस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बाईस, यानी कि बारह सौ पच्चीस रुपया क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ब्याज होगा। यानी कि आपको कितना ब्याज चुकाना पड़ेगा फ्रेंड्स, बारह सौ पच्चीस रुपया आपको ब्याज चुकाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप सिंपल तरीका से आप साधारण ब्याज निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।